टेक्सोनॉमिक स्टडीज़ के अंदर हम डिफरेंट किस्म के मोलेकुलर मार्कर्स का इस्तेमाल करते हैं। जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं इनके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। इनके क्या एडवांटेजेस हैं? पहला एडवांटेज कि ये यूबिक्विटस हैं। इससे क्या मुराद है कि ये हर जगह अवेलेबल हैं, क्योंकि जो डीएनए या जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं ये बॉडी के तमाम सेल्स के अंदर मौजूद हैं। इस वजह से इसका जो इस्तेमाल है वो इंतहाई मुफीद है। इसी तरीके से जो मोलेकुलर मार्कर हैं इनका अगर हम इनहेरिटेंस पैटर्न देखें तो इनका जो इनहेरिटेंस पैटर्न है वो स्टेबल है, ये स्टेबल या स्टेबली इनहेरिटेड है। इसी तरीके से they are devoid of pleiotropic effect. अब पेलियोट्रॉपिक इफेक्ट से क्या मुराद है? पेलियोट्रॉफी एक ऐसा फिनोमिना है जिसके अंदर एक जीन एक से ज़्यादा जो मॉर्फोलॉजिकल ट्रेट्स हैं उसको कंट्रोल कर रहे होते हैं, लेकिन जो मोलेकुलर मार्कर्स हम यूज करते हैं उनके अंदर पेलियोट्रॉफी या पेलियोट्रॉपिक इफेक्ट नहीं होता। इसी तरीके से जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं they are detectable in all tissues and at all ages, क्योंकि हमने कहा कि जो एक सेल है, एक सेल के अंदर जो मोलेकुलर कंपोनेंट्स हैं जिसके अंदर डीएनए है, प्रोटीन्स हैं, आरएनए है, ये सेल के तमाम जो कंपोनेंट्स हैं हमारे बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स हैं तमाम सेल्स के अंदर ये मोलेकुलर कंपोनेंट्स मौजूद होते हैं। इसी वजह से हम मोलेकुलर मार्कर्स को प्रेफर करते हैं और ये तमाम एज के अंदर यानी तमाम एजेस के अंदर ये मौजूद रहते हैं। ये नहीं है कि अर्ली एज के अंदर ये मौजूद थे बाद में ये मौजूद ना हो, क्योंकि तमाम सेल्स के अंदर डीएनए होता है, तमाम सेल के अंदर आरएनए है, तमाम सेल्स के अंदर प्रोटीन है। इस वजह से किसी भी जगह से हम इनको डिटेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम मोलेकुलर मार्कर जैसे कि डीएनए या आरएनए है इनकी शेल्फ लाइफ की बात करें तो इनकी शेल्फ लाइफ ज़्यादा होती है। इसी वजह से इन मार्कर्स को इस्तेमाल किया जाता है, ये इनका एडवांटेज है। अब हम देखते हैं कि जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं उसकी एप्लीकेशंस क्या हैं, कहाँ कहाँ पे इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें से जो सबसे एक इंपॉर्टेंट इनकी एप्लीकेशंस है वो डीएनए फिंगर प्रिंटिंग है। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग जो है ये एक टेक्निक है which is used to establish a link between biological evidence and a suspect in criminal investigation. For example, किसी साइट ऑफ क्राइम से हमें एक सैंपल मिलता है, ब्लड सैंपल है या टिश्यू सैंपल है, उससे हमने डीएनए आइसोलेट किया। अब हमारे पास बहुत सारे सस्पेक्टेड इंडिविजुअल्स हैं जिनके ऊपर हमें शक है कि वो इस क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व हैं। तो हम क्या करते हैं, ऐसे पर्सन्स जिनके ऊपर हमें शक होता है उनका डीएनए सैंपल हासिल करते हैं और जो साइट ऑफ क्राइम है वहां से जो हमें डीएनए या मोलेकुलर एविडेंस मिला उसको हम कंपेयर करते हैं उन सस्पेक्टेड इंडिविजुअल्स के डीएनए के साथ। अगर जो साइट ऑफ क्राइम से हमें मोलेकुलर मार्कर मिला या डीएनए है वो जो सस्पेक्टेड इंडिविजुअल्स हैं जिनके ऊपर हमें शक है उनसे अगर वो मैच करता है या उनमें से किसी के साथ मैच करता है तो इसका मतलब ये है कि इस वाक़ये के अंदर, इस इंसिडेंस के अंदर इन पर्सन्स की इन्वॉल्वमेंट है। लेकिन अगर इनके डीएनए के अंदर रिजेम्बलेंस ना पाई जाए तो इसका मतलब ये है कि जो साइट ऑफ क्राइम से हमें डीएनए मिला या जो एविडेंस मिला वो सस्पेक्टेड इंडिविजुअल से बिलोंग नहीं करता। इसका मतलब ये है कि ये लोग या इनमें से कोई भी जो पर्सन है वो इस क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व नहीं है। तो जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस के हवाले से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं, मोलेकुलर मार्कर्स की बहुत सारी दूसरी एप्लीकेशंस हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम जेनेटिक डाइवर्सिटी की बात करें तो मोलेकुलर मार्कर्स जो है इनको कंपेयर करके हम जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके अंदर जेनेटिक डाइवर्सिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारे पास जो इंडिविजुअल्स हैं उनका जो जेनेटिक मेकअप है उसके अंदर कितनी ज़्यादा वैरायटी है। इसी तरीके से जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं, मोलेकुलर मार्कर का डाटा यूज करके हम मुख्तलिफ जेनेटिक मैप्स बना सकते हैं, हम जेनेटिक मैपिंग कर सकते हैं। इसी तरीके से मोलेकुलर मार्कर्स का इस्तेमाल जीन टैगिंग, इसी तरीके से एफ वन जनरेशन की आइडेंटिफिकेशन और फाइलोजेनेटिक एनालिसिस के अंदर भी किया जा सकता है। फाइलोजेनेटिक एनालिसिस के अंदर हम मुख्तलिफ ऑर्गेनिजम्स के अंदर रिलेशनशिप्स को फाइंड करते हैं, उनकी हम पास्ट हिस्ट्री जो है, उनके जो एवोल्यूशनरी लिंक्स हैं उसकी स्टडी करते हैं, उनके दरमियान में रिलेशनशिप्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी तरीके से सीड टेस्टिंग और कंपैरेटिव मैप्स हम बना सकते हैं। तो जो मोलेकुलर मार्कर्स हैं इनके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं और जो कॉमनली यूज हम मार्कर्स यूज़ करते हैं उनके मुकाबले में ये ज़्यादा मुफीद है, क्योंकि इनका शेल्फ लाइफ ज़्यादा होता है, ये हर जगह पे मौजूद होते हैं और इसकी बेस के ऊपर जो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है वो ज़्यादा अथेंटिक और रिलायबल होती है।